15 सालों से govinda bollywood में अपना बनवास झेल रहे थे। वो bollywood जहां उन्होंने करीब 40 साल दिए, वो उन्हें काम नहीं दे रहा था और आखिरकार govinda ने एक बार फिर से राजनीति का रुख कर लिया। 15 साल से govinda को कोई ढंग की फिल्म नहीं मिल रही थी, काम के लिए परेशान थे govinda और bollywood ने उनके साथ किया भेदभाव और ऐसे में govinda एक बार फिर से राजनीति में चले गए। उन्होंने शिवसेना ग्रुप ज्वाइन कर लिया, उन्होंने शिंदे गुट को ज्वाइन किया है और कहा जा रहा है कि govinda बहुत जल्द चुनावी मैदान में उतरेंगे। आपको बता दें, साल 2004 में उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन किया था और उन्होंने राम नाईक जैसे दिग्गज नेता को हराया था और वो सांसद बने थे। लेकिन govinda के लिए वो experience बहुत अच्छा नहीं रहा था। उन्होंने ये कहा था कि उन्होंने अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती ये की थी कि उन्होंने राजनीति ज्वाइन की थी। लेकिन अब उनका ये कहना है कि उनका वनवास खत्म हुआ और एक बार फिर से वो राजनीति में आए हैं। govinda के लिए ये जो पिछला 15 साल था ये बहुत ही ख़राब रहा, क्योंकि फिल्म पार्टनर उनकी आई थी साल 2009 में, उसके बाद से उनकी कोई भी फिल्म हिट नहीं हुई और ना ही उनको कोई ढंग की फिल्म bollywood ने ऑफर की। bollywood में तमाम एक्टर्स काम कर रहे हैं, 60-65 की उम्र में भी बहुत से एक्टर्स को काम मिल रहा है, लेकिन govinda को काम नहीं मिल रहा था। उन्होंने कई बार ये आरोप लगाया कि bollywood उनके साथ पक्षपात कर रहा है और govinda जो है काम के लिए परेशान थे। govinda ही नहीं, उनके दोनों बच्चों को भी अभी तक bollywood ने काम नहीं दिया और ऐसे में एक बार फिर से वो राजनीति में चले गए। आपको ये बताएं कि 80 और 90 के दशक में govinda bollywood के टॉप एक्टर्स में हुआ करते थे। bollywood में 3 khans आ चुके थे, सलमान, शाहरुख और आमिर। उसके बावजूद govinda का जादू खत्म नहीं हुआ। 90 का पूरा दशक उनके नाम रहा और बड़ी बड़ी हिट फिल्में उन्होंने दी। चलिए आज हम आपको बताएंगे कि govinda की वो कौन सी फिल्म है जिसको देखने सबसे ज़्यादा दर्शक सिनेमा हॉल में जुटे। साथ ही आपको ये बताएंगे कि govinda की ब्लॉकबस्टर फिल्में कौन कौन सी हैं। चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं govinda की वो 5 बड़ी फिल्में जिसको देखने के लिए सबसे ज़्यादा दर्शक सिनेमा हॉल में जुटे थे। आपको ये बताएं कि एक दौर था जब govinda entertainer number 1, hero number 1 कहलाते थे, क्योंकि लगातार वो सुपरहिट फिल्में देते थे। बड़े मियाँ छोटे मियाँ तो ऐसी फिल्म है जिसमें govinda अमिताभ बच्चन पर भारी पड़ गए थे। तो आपको बताते हैं कि 90 के दशक की उनकी कौन सी वो बड़ी फिल्में हैं जिसको देखने सबसे ज़्यादा दर्शक सिनेमा हॉल में जुटे थे। तो govinda के करियर की सबसे बड़ी फिल्म है आंखें। ये फिल्म आई थी 9 अप्रैल 1993 को और इस फिल्म को देखने के लिए 2 करोड़ 85 लाख से ज़्यादा दर्शक सिनेमा हॉल में गए थे और ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म थी। govinda की दूसरी सबसे बड़ी फिल्म है हीरो नंबर 1। हीरो नंबर 1 में उनके साथ थी करिश्मा कपूर। इस फिल्म के गाने बहुत हिट हुए थे। ये फिल्म आई थी 21 फरवरी 1997 को और करीब 1,74,28,000 दर्शकों ने इस फिल्म को सिनेमा हॉल में जाकर देखा था।
govinda के करियर की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म है बड़े मियाँ छोटे मियाँ। दर्शकों के लिहाज से हम आपको यहाँ बता रहे हैं, 16 अक्टूबर 1998 को ये फिल्म सिनेमाघरों में आई थी और 1,63,17,000 दर्शक इस फिल्म को देखने सिनेमा हॉल में पहुंचे थे और ये एक हिट फिल्म थी। govinda के करियर की चौथी सबसे बड़ी फिल्म है राजा बाबू। राजा बाबू 21 जनवरी 1994 को सिनेमाघरों में आई थी और इस फिल्म को देखने के लिए 1,57,54,000 दर्शक सिनेमा हॉल में गए थे। ये भी एक सुपरहिट फिल्म थी। govinda के करियर की पांचवी सबसे बड़ी फिल्म है दर्शकों के मामले में साजन चले ससुराल। ये फिल्म आई थी 12 अप्रैल 1996 को और इस फिल्म को सिनेमा हॉल में देखने पहुंचे थे 1,55,78,000 दर्शक और ये एक सुपरहिट फिल्म थी। चलिए अब आपको बताते हैं govinda की बिजनेस के मामले में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म कौन सी है। तो इस मामले में उनकी नंबर 1 फिल्म है पार्टनर। पार्टनर फिल्म आई थी 20 जुलाई 2009 को और इस फिल्म ने 60 करोड़ से ज़्यादा की कमाई की थी और ये एक हिट फिल्म थी। फिल्म में उनके साथ थे salman khan और कटरीना कैफ। कमाई के मामले में govinda की दूसरी सबसे बड़ी फिल्म है भागम भाग। 22 दिसंबर 2006 को ये फिल्म सिनेमाघरों में आई थी और इस फिल्म ने 40 करोड़ से ज़्यादा की कमाई की थी। इस फिल्म में govinda के साथ थे अक्षय कुमार। कमाई के मामले में govinda की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म है जोड़ी नंबर 1। 13 अप्रैल 2001 को ये फिल्म सिनेमाघरों में आई थी। 18 करोड़ से ज़्यादा की कमाई इस फिल्म ने की थी और ये एक हिट फिल्म थी। कमाई के मामले में govinda की पांचवी फिल्म है कूली नंबर 1। 30 जून 1995 को ये फिल्म सिनेमाघरों में आई थी और इस फिल्म ने 12 करोड़ से ज़्यादा की कमाई की थी। कमाई के मामले में govinda की एक और फिल्म का चर्चा होती है, आंखें। उनकी फिल्म आई थी 9 अप्रैल 1993 को और 14 करोड़ से ज़्यादा की इस फिल्म ने कमाई की थी और govinda की ये फिल्म एक ब्लॉकबस्टर फिल्म थी। अगर आप इन्फ्लेशन को के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि आंखें उनके करियर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म हो। govinda ने अपने करियर में एक ऐसा दौर देखा जब एक बार उन्होंने एक साथ 50 से ज़्यादा फिल्में साइन की थी। उनकी फिल्म हत्या में उनको बहुत पसंद किया गया था, वहीं खुदगर्ज में उनके डांस और एक्टिंग को बहुत सराहा गया था। 80 और 90 का पूरा दशक उठा लीजिए, govinda एक ऐसे हीरो थे जो कि खान्स को टक्कर देते थे। govinda का स्टारडम ऐसा था कि उनकी फिल्में सिनेमाघरों में आती थी और हफ्तों तक जो है भीड़ लगी रहती थी। लेकिन वक्त के साथ govinda का स्टारडम ढलता चला गया। पिछले 15 सालों से जो है govinda एक हिट को तरस रहे हैं और जब bollywood में उनको काम नहीं मिला तो एक बार फिर से वो राजनीति में चले गए।